Hello doston, तो इससे पहले गाइस मैंने आपको इससे पहले वाले वीडियो पे बताया था कि अगर आप भी YouTube पर एक सिंगिंग चैनल बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक YouTube channel तो ओपन करना ही पड़ेगा। वो भी उसका भी वीडियो है कि अपने mobile से हम YouTube channel कैसे ओपन करें, बनाएं, मतलब अपना खुद का, उसका भी वीडियो है। उसके बाद में YouTube channel अगर आपको अच्छी तरीके से बनाना है तो उसका आपको YouTube banner की भी ज़रूरत पड़ेगी, मतलब अपने चैनल में बैनर की ज़रूरत पड़ेगी कि आपका किस चीज़ का चैनल है। तो इससे पहले मैंने आपको, अगर आपका सिंगिंग का चैनल है तो आपको एक मैंने सिंगिंग बैनर कैसे बहुत ही सरल वे में कैसे ही एक अच्छा बैनर बना सकते हो, वो मैंने आपको इससे पहले वाले वीडियो में बताया है। अगर आप लोग ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं इस वीडियो की एंड स्क्रीन में उसको लगा दूंगी, तो पहले आप उसको देखिएगा जाके। अब मैं आज बात करती हूँ, उस वीडियो में मैंने ये नहीं बताया था कि कैसे इस बैनर को हम लगाएंगे, अपने YouTube पे कैसे सेट करेंगे। तो आज मैं इस वीडियो में आपको यही बताने जा रही हूँ कि अब वो जो बैनर हमारा बन चुका था, अब हम उसको अपने YouTube channel पे सेट कैसे करें। तो बिना देर करे हम लोग शुरू करते हैं अपना वीडियो। उससे पहले मेरा नाम है अनु और आप सभी का welcome है मेरे इस चैनल में जिसका नाम है अनुज ऑल इन वन। चलिए शुरू करते हैं बिना देर करे और चलते हैं अपनी mobile स्क्रीन पर।
तो गाइज़, इससे पहले वाले वीडियो में आपने देखा था कि मैंने पिक्सल लैब को यूज़ करके मैंने ये बैनर बनाया था। अब इस बैनर को हम YouTube channel पर लगाएंगे कैसे, आज मैं वो आपको स्टेप वाइज बताती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमें सबसे पहले इसको हम ऐसे ही क्लोज़ कर देते हैं, मतलब पूरा क्लोज़ नहीं करेंगे। ये वाला जो नीचे वाला टैब होता है ना, उसको हम क्लिक कर देते हैं ताकि हमारा बाद में हमारा मतलब स्क्रीन पर, mobile की स्क्रीन पर रहे। तो हम यहाँ से इसको बंद कर देते हैं। अब हम चलते हैं क्रोम पर। क्रोम पर हम चलते हैं, हम क्रोम ब्राउज़र खोलेंगे। उसके बाद में क्रोम ब्राउज़र पे हम डालेंगे YouTube dot com. Okay, YouTube dot com डाला तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा। अब, अब क्या करना है, ये जो तीन डॉट सबसे ऊपर आपके mobile में दिखते हैं उस पर क्लिक करिएगा और इसको डेस्कटॉप साइट पे कर लीजिएगा। 11 नंबर पे आप देखिए डेस्कटॉप साइट आ रहा है, यानी सेटिंग से पहले 11 नंबर पे डेस्कटॉप साइट आ रहा है, इसको हमने टिक मार्क कर दिया। ओके, अब ये हमारा एकदम लैपटॉप की तरह खुल जाएगा। आप याद रखिए कि आपका क्रोम ब्राउज़र पे आपका YouTube का वही चैनल खुला होना चाहिए जिस पे कि आप अपना बैनर लगाना चाहते हैं। ठीक है, तो चलिए हम मान लेते हैं, पहले हम इसको स्विच अकाउंट कर लेते हैं, हम कोई और अकाउंट पे कर लेते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पे इस वाले चैनल पे, ये मेरा एक चैनल है जो बहुत ही पुराना था, मैं इसको यूज़ नहीं करती हूँ। तो अब मैं इस वाले चैनल पे अपना बैनर आपको लगा के दिखाऊंगी। मैं वहाँ पे गई, अपने डीपी पे गई और वहाँ पे जाके हमने क्या करा, हमारा वो वाला चैनल नहीं ओपन था जिस पे हमें अपना, अपना बैनर लगाना था। तो हमने क्या करा, अपनी डीपी पे जा करके और यहाँ से स्विच अकाउंट करके हमने वो चैनल सेलेक्ट कर लिया जिस पे कि हमको अपना बैनर लगाना है, ठीक है। अगर आपका पहले से वही है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो अब हमें क्या करना है गाइस, इसके बाद में अब हमें फिर डीपी पे क्लिक करना है और हमें जाना है योर चैनल वाले ऑप्शन पे। तो योर चैनल वाले ऑप्शन पे जैसे ही हम जाएंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा। इसके बाद में हमें जाना है कस्टम चैनल पे। कस्टम चैनल पे जैसे ही हम जाएंगे तो हमारा कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा जो कि अभी खुलने जा रहा है। थोड़ा नेट इशू हो रहा है, जैसे ये हमारा खुल गया, ठीक है। अब ये तीन, तीन ऑप्शन आ जाएंगे हमारे, लेआउट, ब्रांडिंग, बेसिक इंफॉर्मेशन। तो हम ब्रांडिंग पे जाएंगे क्योंकि हमें यहाँ पे बैनर सेट करना है। अब ये देखिए सेकंड वाला, पहला वाला तो हमारा डीपी से रिलेटेड है, सेकंड वाला है हमारा बैनर इमेज। अब ये आ गया है, ठीक है, जो लैपटॉप जैसा रखा हुआ है ये आ गया है। अब हम यहाँ पे अपलोड पे जाते हैं। अब हम अपलोड पे जाएंगे और इसके बाद जहाँ पर भी वो हमारा बैनर था जो हमने उस दिन सेव करा था वो हम यहाँ से उठा लेंगे। हमारा बैनर कौन सा था, हमने एक्सपोर्ट करा था, तो ये वाला था, ठीक है। अब ये देखिए इसमें ये दिखा रहा है एकदम परफेक्ट आया है। इसमें ये दिखा रहा है कि इतना इतनी चीज़ हमें यहाँ पे दिखेगी, मतलब ये माइक दिखेगा, अन्नू वोकल दिखेगा और मेरी तस्वीर दिखेगी। तो हम यहाँ से डन कर देते हैं। देखिए डन हो गया। इसके बाद में सेट करने के बाद में आपको लास्ट ऑप्शन यहाँ पर पब्लिश का आएगा, इसको हमने पब्लिश कर दिया। अब जा कर के हम अपने बैनर को, मतलब अपने हम YouTube channel को चेक करेंगे कि हमारा बैनर लगा या नहीं लगा। तो हम अपनी डीपी पे गए, इसके बाद में हम अपने चैनल पे जाएंगे, योर चैनल पे, और ये हमारा चैनल खुल जाएगा। और ये देखिए हमारा बैनर जो है वो सेट हो चुका है। गाइज़ ये मैं चैनल अब चलाती नहीं हूँ, बहुत पहले था, बहुत ही पहले मैंने ओपन करा था, तो अभी इसमें सिर्फ 16 सब्सक्राइबर ही मैं चलाती नहीं हूँ। तो मैंने ऐसे ही आपको लगा के बता दिया। तो ये देखिए हमारा बैनर लग चुका है, माइक लग चुका है, अन्नू वोकल, अन्नू वोकल मेरा दूसरा चैनल है, आप वो जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसमें मैं आगे गाने गाऊँगी। तो ये इस तरह से सेट हो गया। तो गाइज़ सिर्फ इसी तरह से सेट करना होता है। चेंज करना है तो आप उसको चेंज कर सकते हैं सेम टाइम, मतलब और दूसरा बैनर बना करके वो आप अपने मुताबिक चेंज कर सकते हैं। तो hope so कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा कि mobile se hum apna banner youtube पे kaise lagate hain। तो thank you so much.
तो गाइज़ देखा आपने ना, ऐसे हवा लगता है कि YouTube banner हम कैसे लगाएंगे, कैसे बनाएंगे, कैसे लगाएंगे, बट कितना इजी होता है। और ये इजी इसलिए होता है कि अगर आप लैपटॉप नहीं है तो लैपटॉप की ज़रूरत नहीं, सारा काम आपका mobile ही कर देता है। तो hope so कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आप मेरे चैनल पे नए हो और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका नाम है Anu's all in one, और ये जो बेल आइकन आ रहा है इसको प्रेस कर दीजिए। तो च-, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.